हिंदुस्तानी संगीत से जुड़ी हर चानकारी प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल संगीत शिक्षा इन हिंदी बैल आइकन को ज़रूर दबाए हमारा हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दोस्तों स्वागत आपका संगी सिक्षा इन हिंदी में मैं शिवंकुमार आप सभी का स्वागत करता हूं राग भीम पलासी के अंतिम अध्याय भाग तीन में यानि पाठ थर्ड में जिसमें मैं बंदिश काहे करत अभिमान मनवा को गाकर बताऊंगा स्वरलिपी में औ और शब्दों में पूरा और और अबरो पकड़ भी और यह अंतिम भाग है और इससे पहले मैं आपको बंदिश की स्वरलिपी और पूरण परिशे बताया था अब यह अंतिम भाग है तो आप की वाचिंग शुरू करते हैं बंदिश आरो अवरो पहले काले सी शार्प से देखिएगा सी शार तो शबसे पहले आ रो सा नी सा गामा पानी सा अब रो सा नी धापा मागा मागरे सा पकड़ नी सा मापागा मागरे सा एक बार फिर से इसका आ रो सा नी सा गामा पानी सा अब रो सा नी धापा मागा मागरे सा पकड़ नी सा मापागा मागरे सा अब इसकी बंदेश की स्वरलिपी पहले स्थाई पनी धापा गासा गामा पापापा मापागा मापागाétait पानीध्य ल्पा गसा गाम पाप पाप पंहा पगाम पानी उसा सा म पानीध्य व्हछाव सा म पानीध्य नियुक्त कर दो तो ये स्थाई की स्वारलीपी थोड़ा साथ मुझे कोल्ड है तो अवास थोड़ा सा इना के लिए आएगा नहीं उसके लिए वाफी चाहता हूं तो एक बाद शुरू से फिर शुरू करते हैं इस थाई की स्वारलीपी का फिर से दोराते हैं पनिधा पागा सागा मा पापा पापा मा पागा मा पनिधा पागा सागा मा पापा पापा मा पागा मा पागा मा पाणि निदा दा पा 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 निसा सा पा निसा रे निसा सा पा मा पागा मा पागा मा पा निदा पागा सागा यह इसकी स्थाई की स्वरले पी हुई उसके बाद अंतरे की स्थाई से काकर अंतरा कनेट करेंगे पानीधा पाम पागा सागा पानीधा पाम पागा सागा मपाटी स्वरले दौस रखाव आंतरा कैसा यह इंतरे की अंतरे की ऐंतरे की अंतरे की अंतिम लाइन एक बार आप फिर से देखें और आप कोशिश करें जितनी बंदेशा में आपको बताएं तो आप प्रॉपर पैटन में ही गाएं इससे आपको जब आप उसके शब्द गाएंगे इन फ्यूचर तो आपको उसका जो कॉडिनेशन है वो ब्रेक नहीं होगा वो प्रॉपर ताल में भी रहेगा और फ्लो में भी रहेगा और आपको गाने में इजी भी रहेगा जैसे आप कोई लाइन बार बार रेपीट करते हैं तो दिक्कत होगी पर हाँ स्टार्टिंग में आप थोड़ा से रम जाए जब उसमें आप थोड़ा फ्लो बन जाए तो आप उसको वैसी पैटन में फिर लगातार दौनों बार उसकी जो भी लाइन हो नेक्स्ट स्थाई की फिर अंत्रे से कनेट करना हो तो अंत्रे से कनेट करने के लिए स्थाई की एक बार लाइन गाल है फिर अंत्रे की दो बार गाएं फिर यह स्वारली पी पी ऐसी गाएं तो अब इसके शब्दे बार मन वाविर्था सारा जगत पसारा काहे पे करत गुमान मन वा काहे करत अभी मान वा काहे करत अभी मान वा ये स्थाई एसकी एक वा फिर से स्थाई सुनते हैं काहे करत अभी मान मन वा काहे करत अभी मान मन वा विर्था सारा जगत पसारा काहे करत अभी मान मन वा काहे करत अभी मान मन वा ये दुनिया दो दिन का सपना ये दुनिया दो दिन का सपना मात पिता को भी नहीं अपना जब ले कृष्ण अभीमान नमन वा काहिकरत अभीमान नमन वा काहिकरत अभीमान मन वा ये इसका अंत्रा हुआ तो आप इसकी तिहाई लाकरे की सब्वापती करते हैं काहे करते अभी माने मने वा काहे करते अभी काहे करते अभी काहे करते अभी काहे करते अभी मान तो यह सकी पूर्णता बंदिश मैंने आपको सुनाई थोड़ी बहुत अगर गलती हुए तो माफ किजिएगा थोड़ा सा जुखाम है मुझे अच कोल्ड है तो I hope you will like it, share it, comment it and thank you and happy learning, love you so now please watch this video and don't forget to subscribe it, like it and share it and if there is any comment, so please comment on my comment box and I hope you will like it, thank you very much